नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की ताज़ा खबर मैं आपके लिए लेकर आया हूं। हिमाचल प्रदेश में Lockdown में जो है हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने की ये बड़ी घोषणा, जाने हिमाचल की स्थिति। तो क्या घोषणा जो है Lockdown में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने की है, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप Amar Ujala network Shimla updated news जो आई है 22 अप्रैल 2020 को पाँच बज के तीन मिनट पर ये अपडेट डाली गई है कि हिमाचल के सभी घरों में जो है अगस्त 2022 तक नलों के माध्यम से मिलेगा पेयजल जयराम। तो हिमाचल के सभी घरों में अगस्त 2022 तक जो है वो नलों के माध्यम से जो है पेयजल मिलने वाला है। इसमें बताया गया है कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बुधवार को जल जीवन मिशन की समीक्षा के लिए आयोजित बैठक की अध्यक्षता की। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार की ओर से शुरू किए गए जल जीवन मिशन का मकसद न केवल सभी घरों को नल के माध्यम से स्वच्छ पेयजल उपलब्ध करवाना है, बल्कि स्थानीय जल स्रोतों के उचित प्रबंधन को भी बढ़ावा देना है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में मिशन के शुभ आरंभ के समय प्रदेश के लगभग सत्तावन प्रतिशत घरों को कवर किया जा चुका था। उन्होंने कहा कि योजना का फोकस पेयजल आपूर्ति लाइनों के आधारभूत ढांचे को मजबूत करके 31 अगस्त 2022 तक सभी सोलह लाख अठासठ हज़ार पाँच सौ तेईस घरों में नल के माध्यम से पेयजल उपलब्ध करवाना है। उन्होंने कहा कि 1 अप्रैल 2020 तक लगभग सात लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ चौरानवे घरों को घरेलू नल कनेक्शन दिए गए हैं और इस वित्तीय वर्ष के दौरान चौबीस लाख दो लाख चौतालीस हज़ार तीन सौ इक्यावन घरों को पानी के कनेक्शन उपलब्ध करवाने का जो है लक्ष्य निर्धारित किया गया है। जयराम ठाकुर ने कहा कि जल जीवन मिशन के तहत राज्य को वर्ष 2019 से 20 के दौरान दो सौ अट्ठाईस पॉइंट दशमलव सतासठ करोड़ रुपए जो है प्राप्त हुए हैं। उन्होंने कहा कि जल जीवन मिशन को स्थापित सॉरी सफल बनाने के लिए प्रदेश को 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021 तक एक हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपए, एक अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2022 तक जो है एक हज़ार पाँच सौ इकतीस करोड़ रुपए के अलावा एक अप्रैल 2022 से एक इकतीस अगस्त 2022 तक जो है एक हज़ार तीस करोड़ रुपए की आवश्यकता है। वर्ष 2019 से 20 से पहले 132 योजनाओं के लिए 130.32 करोड़ रुपए दिए गए हैं, जबकि आठ सौ दशमलव नौ करोड़ रुपए की दो दो सौ तेईस योजनाएँ दो हज़ार उन्नीस से बीस के दौरान पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस तक जो है अवार्ड की गई हैं। उन्होंने कहा कि तीन सौ बानवे पॉइंट दशमलव तिरासी करोड़ रुपए की इकसठ योजनाओं के लिए टेंडर प्रक्रिया चल रही है। उन्होंने कहा कि लगभग एक हज़ार करोड़ रुपए की लागत वाली 306 योजनाओं की डीपीआर तैयार की जा रही है। जयराम ठाकुर ने कहा कि इस योजना के शुरू होने के बाद राज्य में घरों के नल कनेक्शनों का दायरा छप्पन दशमलव सताईस प्रतिशत से बढ़कर अठाठ अड़सठ दशमलव बाईस प्रतिशत होगा, हो गया है, जिसमें ग्यारह दशमलव पचानवे प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। अधिक अधिक है। मुख्यमंत्री ने कहा कि भारत सरकार ने राज्य के ओवरऑल प्रदर्शन की सराहना की है और राज्य को केंद्र सरकार से सत्तावन करोड़ प्रोत्साहन प्रोत्साहन स्वरूप अतिरिक्त अनुदान प्राप्त हुआ है। जल शक्ति मंत्री महेंद्र सिंह ठाकुर ने कहा कि घरेलू नल कनेक्शन तीन स्तर पर दिए जाएँगे, जिसमें रसोई घर, स्नान और कपड़े धोने के लिए और शौचालय शामिल हैं। उन्होंने कहा कि घरेलू नल कनेक्शन लगवाने के लिए लाभार्थियों से केवल सौ रुपये का योगदान लिया जाएगा। सचिव जल शक्ति विभाग डॉक्टर आर एन बत्ता ने जल जीवन मिशन के बारे में विस्तृत जानकारी दी। अतिरिक्त मुख्य सचिव राम सुभाग सिंह और मनोज कुमार, प्रधान सचिव वित्त प्रबोध सक्सेना, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव संजय कुंडू, निदेशक ग्रामीण विकास ललित जैन, ईएनसी नवीन पुरी सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारी इस अवसर पर जो थे उपस्थित थे। तो दोस्तों, ये घोषणा जो है वो आज की की गई है बुधवार को 22 अप्रैल 2020 को हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा। तो 2022 तक जो है सभी घरों में जो है नल कनेक्शन जो है वो लगवाए जाएँगे। तो दोस्तों ये थी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।